हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका friend study circle channel में। और दोस्तों अपडेट है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से। दोस्तों चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट मिलते रहेंगे। वीडियो को दोस्तों लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे लास्ट में पांच क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो आपके तैयारी बेस्ड पे होंगे। आप यदि वनडे की तैयारी करते हैं तो उसी बेस्ड पे है ये। हिस्ट्री से आपसे पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको ईमानदारी के साथ उसको क्वेश्चन के आंसर को देना है कमेंट बॉक्स में। यदि आप एक्सप्लेनेशन के साथ दे सकते हैं तो उसको व्याख्या सहित उसका जवाब जरूर दीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको अपडेट देना चाहता हूं कि दोस्तों लेखपाल की जो रिक्रूटमेंट है उसमें पद की संख्या बढ़ चुकी है और आप लोग यदि पीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो पीईटी की तैयारी करते रहें, क्योंकि दोस्तों लेखपाल की जो भर्ती थी आपको पता होना चाहिए कि लगभग छिहत्तर से सतहत्तर सौ पोस्ट के आसपास में आने की संभावना थी, लेकिन दोस्तों इस पे और भी पद बढ़ चुके हैं और आप ये मानकर चलें कि पंचानवे सौ के आसपास में ये रिक्रूटमेंट आने वाली है और इसका जो रिक्रूटमेंट है वो जून में इसका जो विज्ञापन है वो जारी हो जाएगा। और दोस्तों इससे पहले आपको पीईटी का एग्जाम यानी करवा लिया जाएगा आयोग के द्वारा, पीईटी एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा और जल्द ही पीईटी से रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। कल के डेट में मीटिंग भी है बारह तारीख को, और मीटिंग में दोस्तों हो सकता है कि रिजल्ट से रिलेटेड अपडेट आ जाए या फिर किसी भी सूचना से संबंधित ऑफिशियल अपडेट आपको देखने को मिल सकती है। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि लोअर पीसीएस की जो रिक्रूटमेंट उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से होता था वो अब यूपीपीएससी के तरफ से होगा, यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा करवाया जाएगा और जल्द ही इसका भी नोटिस आने वाली है और आपको ये वैकेंसी जो है मई में आपको देखने को मिलेगी। तो जो लोग लोअर पीसीएस के लिए स्पेशली तैयारी करते हैं वे लोग अपनी तैयारी करते रहें और ये मानकर चलें कि मई तक इसका जो नोटिफिकेशन है यानी कि विज्ञापन है जारी हो जाएगा और ये रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिलेगा। अभी पद के बारे में कोई सटीक अपडेट नहीं मिली है जिससे आपको बताया जा सके कि कितने पद इस पे आने वाले हैं। इसके साथ ही दोस्तों बताना चाहूँगा कि मंडी के लिए जो स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं, मैं बार बार आपसे ये कह रहा हूँ कि मंडी का रिजल्ट दोस्तों आप ये इस मंथ के लास्ट तक या फिर अप्रैल ये मानकर चलें कि अप्रैल में ही ये रिजल्ट जारी होगा। और इसके साथ ही जूनियर असिस्टेंट दो हज़ार उन्नीस वाले स्टूडेंट जो हैं इसके रिजल्ट को लेकर काफ़ी परेशान हैं। तो दोस्तों इसके बारे में ऐसी अपडेट नहीं मिल पा रही है क्योंकि जो भी रिक्रूटमेंट आई थी और जिनके एग्ज़ाम हो चुके हैं, यहाँ तक कि डीवी कुछ रिजल्ट आने के बाद डीवी बचा हुआ है तो उन सबके होने बाकी हैं। अभी दो हज़ार सोलह का जो जूनियर असिस्टेंट है उन लोग का इंटरव्यू भी अभी कंडक्ट नहीं हुआ है, तो इससे रिलेटेड भी नोटिस आ सकती है। तो इस वजह से सटीक अपडेट नहीं मिल पा रही है जिससे आपको बताया जा सके कि जूनियर असिस्टेंट दो हज़ार उन्नीस का रिजल्ट कब तक जारी होगा। लेकिन इस मंथ में जो संभावना है वो बहुत ही कम बन रही है। तो दोस्तों आयोग के ऊपर अब मीटिंग में डिसाइड होता है। वैसे तो सचिव द्वारा बयान दे दिया जाता है कि इसके पहले सचिव जी ने बताया था कि मार्च और अप्रैल में मैं ये क्या आयोग जो है वो टोटल जो भी रिक्रूटमेंट है इन लोग का फाइनल रिजल्ट तैयार करके सारी चीज़ें कर दिया जाएगा। लेकिन दो, जो, दोस्तों अभी जो अपडेट फिलहाल की है वो ये है कि इन्होंने बताया है कि मई तक हो सकता है कि जो भी रिजल्ट बचे हुए हैं वो लोग इस रिजल्ट को मई तक पूरा कंप्लीट करवा लेंगे। तो आयोग अपने बातों से खुद ही मुकर जाता है। अभी तो स्टार्टिंग में जैसा कि धरना प्रदर्शन हुआ था स्टूडेंट द्वारा, तो वहाँ से बताया गया था कि अप्रैल तक जो भी रिक्रूटमेंट है फाइनल हो जाएगा। लेकिन आप इसके प्रोसेस को देख ही रहे हैं और आप हर चीज़ से इसके रूबरू हैं, तो लेट पे लेट तो हो ही रहा है। तो मई तक जो भी रिजल्ट हैं वो लेट पे लेट होने के कारण मई में भी फाइनल हो सकते हैं। तो इस वजह से मंडी परिषद और जूनियर असिस्टेंट 2019 वाले स्टूडेंट जो हैं वे लोग परेशान ना हो, अप्रैल माह तक इंतजार करें। बाकी टाइपिंग आप लोग करते रहिए जूनियर असिस्टेंट 2019 वाले। तो दोस्तों कल हो सकता है कि आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई अपडेट देखने को मिल जाएगा। वैसे मीटिंग के द्वारा यदि कोई अपडेट हमें मिलती है तो इस चैनल के माध्यम से आपको पहले ही सूचित कर दिया जाएगा और कोई अपडेट आती है तो इस चैनल के माध्यम से आपको जरूर बताया जाएगा। अब दोस्तों चलते हैं आज के पांच प्रश्न पे जो आपके टॉपिक से रिलेटेड होंगे और आप तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी को बिना किसी नकल के आप ईमानदारी से इसके आंसर दीजिए। यदि नहीं आता है तो आप कितने क्वेश्चन इस पांच में से कितने आपको आ रहे हैं ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और यदि आप इसका एक्सप्लेनेशन अच्छी तरह से कर सकते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में इसका एक्सप्लेनेशन जरूर कीजिएगा। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, इंडियन होम रूल सोसाइटी कब स्थापित हुई थी? ऑप्शन एक 1902, 1905, तीन 1901 या फिर ऑप्शन 1900। ऑप्शन ले लेते हैं 1902 क्योंकि इसमें 1905 दो बार रिपीट हो गया था। तो राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यदि एक्सप्लेनेशन अच्छी तरह से कर देंगे तो आप एक्सप्लेनेशन भी बताइएगा, जिससे अदर स्टूडेंट को सही लगे और उनको याद हो जाए। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि एग्जाम हॉल में कुछ चीज़ें आपको एक्सटर्नल कहीं से आप सीखे रहते हैं, उस चीज़ के बारे में जानकारी लिए रहते हैं तो मैच कर जाता है तो आदमी कर लेता है। और ये रिवीजन का एक बेस्ट तरीका भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? पहला ऑप्शन है खान बहादुर, दूसरा कुंवर सिंह, तीसरा मौलवी अहमद शाह या फिर चौथा विराजिस कादिर। आप वीडियो को पॉज करके रुक करके सोच के और उसके बाद आप आंसर इसका अपने कनेक्ट कीजिएगा। नहीं आता है तो आप स्किप करके अगले क्वेश्चन पे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? दादा भाई नौरोजी, बाल गंगाधर तिलक, ए ओ ह्यूम या फिर सुरेंद्रनाथ बनर्जी। आप डेट भी बताइएगा कि इसकी स्थापना कब हुई थी और इसके संस्थापक कौन है। पानीपत का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया था? 14 जनवरी 1760, 5 जनवरी 1761, 5 नवंबर 1956 या फिर 14 जनवरी 1761। अगला प्रश्न है, कोल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बुद्धू भगत, दूसरा सुरगा, तीसरा सिगरा या फिर चौथा जतरा भगत।
आंसर आपके सामने है, आप लोग आंसर देख सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों, तब तक अपना ख्याल रखें, तैयारी करते रहें, रिवीजन बेस्ट रिवीजन करते रहें, क्योंकि रिवीजन सबसे इंपॉर्टेंट होता है। आप पढ़े हुए टॉपिक को जब तक रिवीजन नहीं करेंगे तब तक आपके अंदर श्योरिटी नहीं आएगी और एग्जाम हॉल में आप कंफ्यूजन से बच जाएंगे। तो इस वजह से रिवीजन बहुत ज़रूरी है। मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.